हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Arvindstudycentre. मैं आपका साथी Arvindkumar. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो कैसी चल रही है आपकी स्टडी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। अगर आप ctet की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपका संस्कृत में कम नंबर आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हम आपको रोज़ पेडागोजी का क्लास पंद्रह नंबर का पूछा जाता है, वह हम आपको रोज़ लेके आएंगे। और आपको पंद्रह नंबर का गद्य खंड और पद खंड से आता है तो हम वो भी आपको बताएंगे। लेकिन हाँ, आपको अगर बहुत ज़्यादा संस्कृत का जानकार है तो आप हमारे चैनल पे नहीं है, आपको कुछ नहीं आता है तो हम बिल्कुल सिखाएंगे आपको पेडागोजी पंद्रह नंबर का और क्लियर करा देंगे बिल्कुल, वो भी आसान तरीका से, वो भी जो है मेरा वह ट्रिक के माध्यम से करा देंगे, ठीक है। तो चलिए अब देखिए क्या है, यहाँ देखिए क्वेश्चन क्या है पहला पेडागोजी का। यहाँ निम्नलिखित प्रश्न अनुसार उचित उत्तर दें, तो आपको उचित उत्तर देना है। संस्कृत में लिखा हुआ है, अगर नहीं पढ़ने आता है तो आप एकदम आसान तरीका से पढ़िएगा। प्रारंभिक बालकान शिक्षिका चित्रकन और चित्रकन रंगत कार्य च प्रोत्साहित एवं सा। अब प्रारंभिक, अब इसको है, हिंदी में पढ़ना है आपको। प्रारंभिक बाल बालक के लिए शिक्षिका चित्र के माध्यम से कौन सा प्रोत्साहित कर सकता है, तो सबसे अच्छा इसमें आंसर देखना है आपको कि कौन है। तो यहाँ देखिए सामान्यतः, क्योंकि ये क्वेश्चन देखिए पहले, सामान्यतः छात्रन कार्यवर्तन करोति, यानी ये आपका छात्र सामान्य छात्र के लिए कार्य करने के लिए नहीं होगा। यहाँ देखिए कक्षाय निर्वता स्थापित विद्यार्थी कार्य व्यस्त करोति। अब आप कार्य को छात्र को व्यस्त करके सिखा सकते हैं, नहीं सिखा सकते हैं चित्र के माध्यम से। तो आपका क्या आंसर राइट हो जाएगा, वह सूक्ष्म मोटर कौशल विकास करोति, क्योंकि यह सूक्ष्म मोटर कौशल के द्वारा बच्चा चित्र के माध्यम से आसानी तरीका से सीख सकता है। लेकिन डी क्या कह रहा है, तो उद्यमानम बालकम कारणम कृते अवसरे दद्यति, यानी अवसर यहाँ लगा हुआ है आप देख लीजिए, लेकिन अवसर यहाँ क्या, उद्यमान बालकराम कृते, वह उदाहरण या के माध्यम से बालक सीख सकता है। तो उदाहरण नहीं, पहले बच्चा को हम क्या करेंगे, प्राथमिक स्तर को बच्चा को उसको हम सूक्ष्म मोटर कौशल के बारे में जो विकास कराएंगे तो वो खुद चित्र बनाना, रंगत, कोई भी चीज़ ऐसा होता है उसको देख के अट्रैक्टिव होता है और बच्चा सीख जाता है आसानी तरीके से। चलिए सात नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सात नंबर क्वेश्चन क्या है? मौखिक भाषा कौशल विकासार्थ निम्नलिखितेषु का प्रयोग सर्वाधिक उपयोगी भविष्यति। यहाँ आपको पढ़ना है मौखिक रूप से भाषा कौशल के विकास में निम्नलिखित में कौन सा सर्वाधिक सर्वाधिक उपयोगी है। तो आपको देखना है इसमें क्वेश्चन शिक्षकम अनुसामूहिक रूपेण शब्दानां शुद्धोच्चारण अभ्यास, यानी आप समझिए कि इस क्वेश्चन में भाषा कौशल यानी भाषा कौशल में ही आपका आंसर छुपा हुआ है। तो यहाँ देखिए भाषा कौशल में सबसे अच्छा क्या हो सकता है, तो यहाँ देखिए यहाँ क्या है, शुद्ध उच्चारण, यानी शुद्ध उच्चारण से बच्चा भाषा नहीं सीख सकता है ना। अभ्यास करना, अभ्यास के माध्यम से सीखता है लेकिन शुद्ध उच्चारण से नहीं सीखता है। यहाँ देखिए बच्चा को प्राथमिक स्तर में टूटी फूटी बच्चा बोलता है, लेकिन उसको कैसे वो आगे बढ़े, यानी उसका भाषा का विकास कैसे हो, इस पे सोचना है। उसके बाद दूसरा क्या है देखिए यहाँ बी, यानी कवितान पाठ्यान एकल समूह च, यानी कविता के माध्यम से सिखा सकते हैं लेकिन एकल समूह के माध्यम से नहीं सिखा सकते हैं। सी क्या है देखिए, नाट्य नाट्य अभिनय सहभागिता, नाट्य के माध्यम यानी नाटक के माध्यम से बच्चा सहभागी होकर और उसका भाषा कौशल का विकास हो सकता है। यह आपका आंसर सी सही है, लेकिन डी भी देख लेते हैं क्या है। शिक्षकस्य पाठ पठनात्र पाठ्यपुस्तक एकस्य पाठस्य सामूहिक रूपेण पठनम, यानी कह रहा है शिक्षक के, तो आप इसको निगेटिव ले लीजिए, शिक्षक नहीं, हमको बालक से संबंधित है, ठीक है। और पाठ्य पुस्तक के बाहर के भी ज्ञान से आता है, जोड़ा जाता है, तो इसमें क्या है आपका आंसर सी सही हो जाएगा। नाट्य नाटक के माध्यम से बच्चा अपना अभिनय भी करेगा और सहभागी होके भाषा कौशल का विकास हो जाएगा। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन, यथा पाठे निर्दिष्ट तथा कथाया घटनां घटनानां क्रम योजयति तृतीय कक्षाय शिक्षिका छात्रं निर्विशति एष कार्यकलाप सहाय करोति। अब आप देखिए, आपको नहीं पढ़ने आता है तो आप पढ़िए सीधा। ये इस पाठ में निर्देश जो दिया जाता है वह कथा या घटनाक्रम के माध्यम से तृतीय कक्षा के शिक्षिका अपने छात्र को निर्देश क्या दे रहा है, उसके कार्य कार्यकलाप में क्या सहायता करेगा। तो चलिए देखते हैं क्या होगा इसका? बालानाम वार्तालापस्य सीमावर्धनम, यानी बालक को शिक्षिका वार्तालाप वार्तालाप समस्या सीमा निर्वर्धनम, यानी बालका नाम अपने वार्तालाप के माध्यम से सीमा में रहकर सीख सकता है। नहीं, अब इसका ए होगा नहीं। चलिए बी देखते हैं, पठनाओ बोधे, अब ये इसको रखते हैं, या बोधनीय प्रविष्ट, ये तो होगा नहीं, बोधनीय प्रविष्टों के माध्यम से बच्चा नहीं सीखेगा, शिक्षिका उसको नहीं सिखा सकता है। बालका नाम लेखन कौशल विकास है, यहाँ जो कह रहा है तृतीय कक्षा के शिक्षिका को को शिक्षिका निर्देश दे रही है कि कार्यकलाप में क्या सहायता करेगा, तो वह किस रूप में करेगा, तो वह पठन, शिक्षिका पठन के रूप में सहायक करेगा। आपका आंसर बी राइट हो जाएगा। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं आपका। नौ नंबर क्वेश्चन क्या है? द्वितीय कक्षा शिक्षिका कक्षा स्थिति वस्तूनि नामक नामाकृतानि कृतवती एतेन छात्रान् प्रकृति वस्तुए सह लिखित शब्दानां संबंध स्थापने सहायक भविष्यति। एवं विध कार्य छात्राणां संवर्धनं करिष्यन्ति। अब पढ़ना है आपको कि क्या है, इसको हिंदी में पढ़ना है। द्वितीय कक्षा की शिक्षिका अपना कक्षा कक्ष में वस्तु स्थिति के नामकरण करके छात्र प्रकृति और सहभागी लिखित शब्दानां संबंधे स्थापित सहायता सहायता भविष्यति, मतलब लिखित रूप से अपने बच, बच्चे को कैसे समझा सकती है, तो आप इसको हस्त हस्ताक्षरस्य, हस्ताक्षरस्य का मतलब क्या होता है, हस्त हाथ से लिखे हुए से नहीं समझा सकते हैं। उसके बाद आप व्याकरण से, व्याकरण के माध्यम से आप शुद्ध शुद्ध बोलना, शुद्ध शुद्ध लिखना बता सकते हैं, लेकिन व्याकरण के माध्यम से बच्चे को नहीं समझा सकते हैं। लेखन कौशल, लेखन कौशल में क्या आता है, लिखने से संबंधित आपका विकास हो, यानी आपका आ जाएगा शब्द ज्ञानस्य, यानी बच्चे को हम शब्द के माध्यम से सिखा सकते हैं। चलिए दस नंबर क्वेश्चन क्या है, दस नंबर क्वेश्चन, अधोलिखितेषु की बालकानां भाषा दक्षता आकलन न्यूनं प्रभावकारी भवेत्। अब आपको देखना है, पढ़ना है, निम्नलिखित में कौन सा बालक भाषा दक्षता के लिए आकलन करने का प्रभावकारी तरीका है। बच्चा को आप पढ़ा रहे हैं तो उसमें भाषा आकलन के लिए कौन सा अच्छा होगा, तो इसमें देखना है आपको कि आप श्रुत लेख, श्रुत लेख के माध्यम से आप बच्चे को भाषा दक्षता का आकलन कर सकते हैं, कर सकते हैं, इसको रखते हैं। लेकिन यहाँ कथनम मतलब कथनम के माध्यम से कथा कह के नहीं सिखा सकते, कथा लेखनम, कथा लिखने से नहीं सिखा सकते, वृत्तावर्णनम नहीं सिखा सकते हैं, यानी श्रुत लेख के माध्यम से आप बच्चे को आसानी तरीका से सिखा सकते हैं। चलिए, जो भी आपका क्वेश्चन है वह बच्चा से संबंधित है। आप कहीं ना कहीं भटक जाते हैं, हड़बड़ा जाते हैं एग्जाम में, या आप सोचते हैं संस्कृत भारी है, कुछ भारी नहीं है। आप <clears throat> ध्यान से पढ़िए। अधलिखितेषु निर्देशन छात्रम भाषा क्षमता विकास अर्थ है, यही भाषा विकास क्षमता विकास के सर्वाधिक उपयोगी क्या होगा, यानी छात्र के भाषा विकास के लिए सबसे अधिक उपयोगी क्या होगा। तो आप देखिए, स्वपठिक पठि कविताएं पठि कविताएं काव्य नाम लिखतु, यानी आपको न भी पढ़ने आ रहा है तो अपने माध्यम से पढ़िए, यानी जो बोलचाल के भाषा होता है और जो आप समझ रहे हैं इसी को भाषा बोलते हैं, वही है। आप, आप यह क्या होगा, स्वयं पठित पठित कविताएं काव्य नाम लिखतु, यानी यह नहीं होगा, स्वयं को पठित कविता लिखने से नहीं होगा। बी क्या है, ये भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है भाषा क्षमता विकास सबसे सर्वाधिक क्या होगा, तब प्रिय पुस्तक होने से नहीं सिखा सकते हैं आप। रोचक इति पद प्रच्युत एक वाक्य निर्मातु, यानी आप इससे भी नहीं सिखा सकते हैं, क्योंकि रोचक तो सही चीज़ है, लेकिन आप प्रचलित एक वाक्य के माध्यम से भी नहीं सिखा सकते हैं भाषा। भाषा क्या सीखेगा, तो यह आपका डी आंसर सही हो जाएगा। भवत भवत मातुष मध्य एक संवाद लिखतु, एक ही टैग वर्ड देख लीजिए, भाषा विकास के लिए संवाद करना बच्चा से बहुत ज़रूरी होता है। यानी आप भाषा, कोई भी भाषा बच्चे को विकास करा रहे हैं तो विकास में सबसे अधिक अधिक उपयोगी है वह क्या है, तो संवाद, यानी उससे बातचीत करना। बच्चे प्रश्न पूछेंगे या उसका आप जवाब दीजिएगा, आप जवाब दी प्रश्न पूछिएगा वो जवाब देगा, यानी संवाद के माध्यम से, आप बातचीत के माध्यम से बच्चा आसानी तरीका से सीख जाएगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। व्याकरण पठियुत निम्नलिखितेषु का प्रभावकारी मार्ग। अब देखिए, अब क्या है आपका व्याकरण पढ़ाते पढ़ाते समय निम्नलिखित में कौन सा प्रभावकारी रास्ता है, कौन सा प्रभावकारी है, तो इसमें देखते हैं बड़ा अच्छा टैग वर्ड पहले मिल गया है, संदर्भानुसार। यह ctet में पॉजिटिव वर्ड है, लेकिन इसके आगे क्या कह रहा है वो भी देख लेते हैं। व्याकरण पठनम एन नियमानाम आविष्कारम भवेत्, यानी शब्द संदर्भानुसार, यानी प्रभावकारी क्या होगा, व्याकरण पढ़ाते समय निम्नलिखित में कौन सा प्रभावकारी है, तो यह पॉजिटिव वर्ड है आपका, तो संदर्भानुसार हम आपको बताएं ना कि पॉजिटिव वर्ड है तो आपका ये आंसर हो जाएगा। लेकिन बी भी पढ़ लेते हैं, आदि व्याकरणम नियमम पाठनम पासच उदाहरणम, नहीं, आप व्याकरण को नियम या उदाहरण के माध्यम से नहीं सिखा सकते हैं। पाठस्य अनुवाद समय, पाठस्य अनुवाद समय व्याकरण नियम पठनम गलत, बिल्कुल गलत। उसके बाद एकस्य विशिष्ट व्याकरण पुस्तकस्य अधोलिखित व्याकरण पठनम, यानी आप एक के लिए विशेष प्रकार से व्याकरण को पुस्तक से नहीं समझा सकते हैं। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन क्या है, बारह का आंसर आपका हो गया। तेरह नंबर चलते हैं क्वेश्चन, थोड़ा छोटा कर लेते हैं, छोटा कर लेते हैं। चलिए, सामाजिक विनिमय इति सिद्धांतक केन संबंध। अब आप समझ लीजिए सामाजिक से संबंध क्या है, तो वाइगोत्स्की साहब है, समाज पर अपना प्रतिक्रिया दिए थे कि सामाजिक अंतःक्रिया से बच्चे आसानी तरीका से सीखते हैं। स्किनर जो दिए थे भाषा अर्जन के बारे में दिए हुए थे, तो भाषा अर्जन के बारे में दिए थे स्किनर साहब।
कोहलबर्ग नैतिक का सिद्धांत किसने दिया था? तो कोहलबर्ग ने दिया था नैतिक का सिद्धांत। और पाणिनि नहीं, आपका आंसर ए नहीं, बी नहीं और सी नहीं, आपका आंसर राइट वाइगोत्स्की हो जाएगा समाज से संबंधित। चलिए, कितना इजीली था, आपको एकदम आसान तरीका से आप सीख जाइएगा। और आपका पंद्रह नंबर में दस से बारह नंबर आसान तरीका से लाइएगा। लेकिन हाँ, रोज़ हमारे क्लास को ज्वाइन करिए आप लोग। हम्म, अब चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अधोलिखितेषु की बालकानां भाषया अधिगमने अधिक सहायक भवेतु, यानी आप निम्नलिखित में से बालक के भाषा अधिग्रहण के लिए सबसे अधिक सहायक क्या है? तो आप यहाँ देखिए, अधिग्रहण, अधिग्रहण का मतलब होता है बच्चा जो, जब बच्चे को आप पढ़ा रहे हैं भाषा तो उसमें कितना सीख रहा है, सबसे अधिक किसमें सीख रहा है। अनय अन्याय बालय स क्रीड़ा, यानी आपका यही में सब सीख रहा है। बालक अपना अधिग्रहण सबसे अधिक किसमें करेगा? तो आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। लेकिन बी भी देख रहे हैं, गृहस्य वातावरणे यत्र अधिक भाषितु बालकाय अनुमति न दीयते, ये भी आपका नहीं होगा, गलत है। सी देखते हैं सही है या गलत है, तो सी आपका गृहे परिसरे च ज्येष्ठानि वार्तालापस्य श्रवणम, खाली आप सुन के नहीं बच्चे को भाषा के विकास, बच्चा सुन के ग्रहण नहीं कर सकता है। उसके बाद शुद्ध उच्चारणम से भी नहीं कर सकता है, उच्चारण शब्द ctet के लिए निगेटिव है, इसलिए ये भी नहीं होगा। आपका राइट आंसर एक हो जाएगा। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है देखिए, बाला सहज, सहज रूप से भाषा अधिग्रहण कुर्वन्ति यदि बाला, बाला से आपका एक क्वेश्चन बनता ही बनता है, आप इसको पूरा कंफर्म कर लीजिए। तो क्या होगा, तस्य भाषाएं व्याकरण संरचना स परिचित भवत भवन्ति। क्या है कि भाषा व्याकरण रूप से नहीं सीखा जा सकता है, यह आपका गलत है। उसके बाद आपका एक अस्मिन काले एका एवं भाषाएं परिचित भवन्ति, ये इससे भी नहीं सीख सकता है।
अब ctet में देखिएगा, जो भी जितना लंबा होगा आंसर उसका समझिए वो सही होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सब सही होता है। लेकिन कह क्या रहा है यहाँ देखिए, एकाभि भाषा भी परिचिता भवन्ति ऐसा उपस्थिति तेषां अव्ययते वातावरणे अस्ति। अब यहाँ डी क्या कह रहा है देखिए, एकांते इलेक्ट्रॉनिक माध्यम मुद्री प्रसारणम च परिवेष्टिता भवन्ति। तो नहीं भैया, आपका इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से बच्चा सहज रूप से भाषा को नहीं सीख सकता है, यानी आप भाषा को परिचित भवन्ति उपस्थिति में बच्चा अपने वातावरण से बहुत अधिक सीखता है, यानी यहाँ वातावरण पॉजिटिव वर्ड है, आपका राइट सी आंसर हो गया। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। एकस्य पाठस्य पठन पठन विषय अधोलिखितेषु का सर्वाधिक महत्वपूर्ण। एक के लिए कौन सा पाठ्य के लिए विषय में निम्नलिखित में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? पढ़ने के लिए, पढ़ने के लिए कौन सा सबसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो महत्वपूर्ण शुद्ध उच्चारणम सहित पठनस्य उच्चारण पठनम गलत है। पठस्य पठस्य प्रत्येक शब्दस्य पठनम ये भी गलत है। विराम चिन्ह ऊपरी विराम चिन्ह को देख के नहीं आप लिख, लिखित पाठस्य अर्थ प्राप्ति, आप पढ़ रहे हैं तो काहे पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं तो आपको अर्थ ग्रहण करने के लिए पढ़ रहे हैं, यानी अर्थ ग्रहण के लिए आप पढ़ रहे हैं, यही आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अधिलिखितेषु की भाषाया अध्यापनस्य उद्देश्य नास्ति, यानी आप क्या कर सकते हैं, निम्नलिखित में भाषा अध्ययन के लिए उद्देश्य कौन सा सबसे उद्देश्य अच्छा है, यानी सुसंगत, सुसंगत लेखस्य विकास गलत है। अर्थवा बोध सहित पढ़ने के लिए, अर्थवा बोध सहित पढ़ने के लिए नहीं भैया गलत है। आपका आयास पूर्व विचारणम अभिव्यक्ति, अभिव्यक्ति का मतलब क्या होता है, स्वयं के ग्रहण करके। अभिव्यक्ति का मतलब होता है स्वयं के ग्रहण करके बच्चा अपना अर्थ ग्रहण करता है, लेकिन श्रुतस्य अवबोधने दक्षता नहीं, सुनकर अवबोधन करके दक्षता यानी सीख नहीं सकता। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो रोज हम आपको पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन पेडागोजी का कराएंगे। और तो आ, आप भी अपने दोस्तों को जुड़िए और बिल्कुल हम ctet का जो है आसान तरीका से बिल्कुल संस्कृत सिखा देंगे। आपको विद्वान पंडित नहीं बनना है, आपको अच्छा नंबर लाना है, इस पे आपका फोकस होना चाहिए। आप देखिए यहाँ है ध्वन्यात्मक चेतना या अधिकेन संबंध अस्ति। ध्वनि चेतना के लिए सबसे अच्छा क्या है? आप लेखन क्षमता नहीं भाई, लेख के आप ध्वनि चेतना को आगे नहीं विकसित कर सकते हैं, ध्वनि चेतना को आप नहीं विकसित कर सकते हैं, सुनकर ध्वनि क्षमता को नहीं विकसित कर, संभाषणम दक्षता स संभाषणम करके भी नहीं, यानी पठन क्षमता है स, यही आपका डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नौ नंबर क्या है? नौ नंबर है नॉन चोमस्की माता अनुसार भाषाएं क्रियते बालकानां सहजतम दक्षता अस्ति। नॉन चोमस्की के अनुसार भाषाएं बालक सहज रूप से सीख सकता है। किसमें सीख सकता है? तो वह अनु अनुवाद दस्या नहीं सीख सकता है, अनुकरण करके नहीं सीख सकता है, रूपांतरण करके नहीं सीख सीख सकता है, अधिग्रहण करके सीख सकता है। नॉन चॉम्स्की साहब ने कहे थे कि भाषा बच्चा में जन्मजात क्षमता होती है और बच्चा क्या करके सीखता है? अधिग्रहण करके सीखता है। राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है एक सौ बीस, भाषा कौशल अध्यापन भवेत्। भाषा कौशल बच्चा कैसे सीखेगा? तो सामग्रिक रूपेण एकदम राइट है, लेकिन देखते हैं अनुकरण नहीं, नॉन चॉम्स्की ने कहा था, ये भी गलत है। प्रथाएं और विस्तृत विवरण से नहीं सिखा सकते हैं। आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, समग्र रूप से भाषा बच्चा आसानी तरीका से सीख जाता है। हम्म, फिलहाल इतना ही, और नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे। तो आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, दोस्तों को साथ शेयर कर दीजिए और अधिक से अधिक संख्या में हमारे चैनल पर जुड़िए। फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।